ये एनर्सी के बाद हम रियलाइस करते हैं कि हमारा कोई भरोसा ही नहीं है किसी चीज़ पर ना हम सरगार पर भरोसा कर सकते हैं ना हम सुप्रीम कोड पर भरोसा कर सकते हैं कि अगर हमारा दिमाग खराब करा तुमने जादा, तो भारत तो बंद होगा ही होगा, ऐसा सहलाब आएगा कि तुम लोग परदाश नहीं कर पाओगे। किस कैमपस में टियर गैस और स्टन ग्रेनेट और रबर बुलेट्स और पेलेट्स इस्तिमाल होते हैं, किस कैमपस में इस्तिमाल होते हैं, नई सिर्फ मुस्लियम कैमपस में इस्तिमाल होते हैं यह वही सुप्रीम कोट है जिसने इंडिया की कलेक्टिफ को पॉनिर के लिए अगुर को आसी पे चोड़ाया था यह वही सुप्रीम कोट है जो आज पता चलता है कि अफजल गुरु का पारलिमेंट अडास में कोई हाथ नहीं था यह वही सुप्रीम कोट है जो कि पहले बोलती है कि बाबरी मस्जिद के निचे कोई मंदर नहीं था साला तोड़ना गलत था मंदि मस्जिद गिराना गलत था और फिर बोलती है कि यहाँ बे मंदिर बनेगा शिकायत किसे करें शिकायते बहुत है सुलवाई नहीं होते मेरे आने का मकसद सिर्फ यही है कि आपको सुनना पड़ेगा अभी तो बहुत सुनना है तो यह जो सीदे से मुस्लिम विरोली सरकार है इसके खिलाफ एक लड़ाई चिली है CAA NRC के खिलाफ ही लड़ाई है लेकिन सबसे पहले मेरे लिए और मुझे से बहुत से रोगों के लिए और मुझे से बहुत से मुसल्मानों के लिए लड़ाई हमारे सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी की भी है और यह पता देने आए है कि यह 14% की बात अभी भी मान लो कि अगर हमारे दिमाग खराब करा दूर में जाता तो भारत को बंद होगा ही होगा ऐसा सहला पारेगा कि तुम लोग बर्दाश नहीं करपाऊगे नजर में फेरपाऊगे तेशना पारेगा हमारे सेल्फ रिस्पेक्ट पारेगा